Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ओवरऑल crypto market की, क्या चीज़ें मार्केट में चल रही है, कौन सा crypto यहाँ पे क्या परफॉर्म कर रहा है, आगे क्या हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं in the rest of December, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम बात करते हैं cryptocurrency मार्केट की, yes the market is bullish. जहां पे हम बात करते हैं बिटकॉइन को लेके, यस यहां पे बिटकॉइन ने टच करा फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर्स का लेवल, जो कि काफी इंपॉर्टेंट लेवल है फॉर बिटकॉइन। जहां पे हम लोग एक टाइम में देखते थे bitcoin touching somewhere around fifteen thousand five hundred dollars level. काफी लोग वहां पे परेशान थे, काफी लोग नर्वस थे, काफी लोग डर के crypto market से बाहर भी चले गए। बट आज के टाइम में काफी लोग री एंट्री करने की सोच रहे हैं दी cryptocurrency मार्केट। कौन सा crypto यहाँ पे परचेज करें, क्योंकि most of the altcoins यहाँ पे पंप होना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं एंड समहाउ they feel कि they have miss the bus. But on actual basis में क्या सारी चीजें हैं उसके बारे में बात करने के लिए चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप में, कुछ क्रिप्टोज के बारे में भी बात करते हैं एंड बिटकॉइन की आगे की जर्नी के बारे में भी डिस्कस करते हैं कि आगे की जर्नी कैसी लगती है बिटकॉइन की, क्या बिटकॉइन यहाँ से पंप ही करता रहेगा एंड कभी भी एक डिप नहीं आएगा मार्केट में, या यहाँ पे अभी भी एक अपॉर्चुनिटी है, opportunity to do D C A, जहां पे हम देखते हैं the current level of bitcoin जो काफी अच्छा पंप ऑलरेडी हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up four point one six percent. बात करें यहाँ पे मार्केट कैप की of entire crypto market that is around one point five four trillion dollars. अब खाली इसी नंबर का अगर हम कंपेयर करते हैं from the last bull season, yes अभी भी ऑलमोस्ट हाफ में बैठा हुआ है। जहां पे हमने प्रीवियस बुल सीजन में देखा था the total market cap touching somewhere around three trillion dollars. अब यहाँ पे एक और चीज है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, the dominance factor. B T C के डोमिनेंस की बात करें, यस कल से आज में ग्रो जरूर हुआ है, fifty two point six percent यहाँ पे बी टी सी जो है वो डोमिनेट करके चल रहा है। इथेरियम की बात करें seventeen point six percent which is a good number and ये नंबर शो भी हो रहे हैं जहां पे हम प्राइस की बात करते हैं दोनों क्रिप्टोज की। बिटकॉइन की बात करें लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में it is up five point one six percent, last seven days में it is up eleven point one five percent. Ethereum on the other hand जो काफी टाइम के बाद मूव होना स्टार्ट हुआ eventually, currently up four point four four percent in the last twenty four hours. Last seven days की बात करें ten point one four percent up जरूर हुआ है इथेरियम। बट यहाँ पे काफी लोगों का मानना है कि अब कैसे हम लोग एंट्री करें in the cryptocurrency market. काफी लोग यहाँ पे ये भी सोच रहे हैं कि क्या वो कोई crypto यहाँ पे परचेज करें या अभी दूर रहें crypto market से। वेल ओवरऑल crypto market को जहां पे हम देखते हैं, yes we are poised for a biggest bull season, जिसके बारे में हम लोगों ने बात करी इन the previous video. क्या फैक्टर्स हैं उसको लेके आए, कब तक हम लोग यहाँ पे बिटकॉइन का कितना प्राइस देखेंगे उसके बारे में सारी हमने बात करी।
We spoke about the long term perspective of the cryptocurrency market, but जैसे कि हमने बात करा in the previous video as well, October and November जहां पे पॉजिटिव रहते हैं, मोस्ट प्रॉब्ली then not यहाँ पे दिसंबर जो है वो भी पॉजिटिव में एंड होता है। एंड बात करें बिटकॉइन की, yes it is showing that exact sign, जहां पे अभी ये टच हुआ forty one thousand four hundred and fifty eight dollars, we can see it running in the month of December. अब इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन बहुत सिंपल है कि फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में यहाँ पे कहीं ना कहीं लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं ई टी एफ्स के अप्रूवल। अगर वो आ जाता है तो यस हम लोग एक डाउनफॉल नहीं देखेंगे, बट जस्ट इन केस अगर वो यहाँ पे डिले होता है फॉर एनी सच रीजन, तो श्योरली एक डिप हमें जरूर देखने को मिल सकता है in Bitcoin and the rest of the crypto market, which can for sure bring the price of Bitcoin down. But आज के टाइम में अगर हमने क्रिप्टोज परचेज करने हैं तो कौन कौन से क्रिप्टोज पे हम नजर रखते हैं? साइमल्टेनियसली बात करेंगे कुछ क्रिप्टोज के बारे में जो ऑलरेडी मूव भी हो चुके हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एक्स आर पी को लेके, जिसके बारे में हम लोग काफी ज्यादा बुलिश हैं and we shared it with you कि क्यों हम लोग बुलिश हैं। इस वीडियो में हम लोग खाली top altcoins के बारे में बात करेंगे क्योंकि वो भी नंबर्स काफी ज्यादा है। Currently sitting at sixty three cents. X R P से उम्मीद है कि ये अपना नया ऑल टाइम हाई बनाएगा। करंटली बात करें तो ज्यादा मूवमेंट इसमें शो नहीं हुई है। Thirteenth of July twenty twenty three जहां पे फैसला आया था इन फेवर ऑफ रिपल, जहां पे ये लॉ सूट काफी सालों से चल रहा था, उसके बाद से ज्यादा मूवमेंट जो है एक्स आर पी के प्राइस में शो नहीं हुई है। But surely there are many partnerships which are going around. यहाँ पे अगर हम बात करें सोलाना की, मेनी पीपल से ही कि सोलाना में ऑलरेडी एक पंप आ चुका है, तो क्या अब ये राइट टाइम है टू एंटर इनटू सोलाना? यहाँ पे अगर हम लोग सोलाना की भी बात करें, yes the price has moved off Solana. कहीं पे नाइन डॉलर्स के आसपास का सोलाना मिलता था, करेंटली बात करें sixty four dollars and forty three cents का ये आज के टाइम में मिल रहा है। बात करें यहाँ पे ईयर टिल डेट की, तो यस काफी मैसिव पंप जो है हमें देखने को मिला इन प्राइस ऑफ सोलाना, जहां पे इस पंप हुआ three hundred seventy seven point five percent. The question you should ask yourself, क्या सोलाना यहाँ पे पंप हो चुका है? क्या सोलाना इसके ऊपर राइज नहीं होगा? Well for a new investor ये क्वेश्चन आपको पूछना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जहां पे हम बात करते हैं have you miss the train, surely the train has moved, but आप लोगों ने अभी तक मिस नहीं करा है profit making from the cryptocurrency market. जहां पे हम देखते हैं काफी ऐसे crypto जो ऑलरेडी पंप हो चुके हैं बट वो अपने पीक तक अभी भी नहीं पहुंचे। यहां पे अगर हम लोग बात करें कार्डानो की, yes a slow mover in the cryptocurrency market, but अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें we are being still positive about Cardano. Cardano का प्राइस यहाँ पे फोर्टी वन सेंट्स का आ चुका है। लास्ट वन ईयर की बात करें it is up twenty eight point zero eight percent which is not a big number. Cardano की मूवमेंट हमेशा से स्लो होती है एंड ये हमें भी पता है, many people know about it. यहाँ पे अगर हम लोग बात करें one of the bigger mover, जहां पे हम बात करते हैं प्रीवियस बुल रन की, was Dogecoin. Dogecoin के अभी अगर हम लास्ट वन ईयर का यहाँ पे चार्ट खोले, it is down thirteen point four percent, but people have been collecting it. लोग यहाँ पे डॉज कॉइन को इसलिए परचेज कर रहे हैं because they still expect Elon Musk to make a massive announcement regarding Dogecoin, कि डॉज कॉइन यहाँ पे कब इंटीग्रेट करा जाएगा विथ एक्स, एंड उस चीज को लेके many people are still bullish about it. And काफी लोगों के पास ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी भी है।
जहां पे हम बात करते हैं चेन लिंक की, यस एक और crypto जिसने काफी मैसिव रिटर्न दिया। जहां पे हम बात करते हैं एवेक्स, ये अनदर crypto जिसने मैसिव रिटर्न दिया है। And Avax has been working on the gaming platform. आप कितनी भी वीडियो देख लो, सोशल मीडिया में आप जाके सर्व कर लो, ट्विटर में आप सर्च कर लो रिगार्डिंग एवेक्स। एवेक्स का आज के टाइम में खाली एक नैरेटिव चल रहा है which is the gaming sector, and कहीं ना कहीं वो सेक्टर खुद ब खुद इतना बड़ा है कि वो एवेक्स को बहुत ऊपर तक ले जा सकता है if everything comes out well. यहाँ पे अगर हम लोग बात करें पॉलीगॉन मैटिक की, yes surely slowly and steadily ये ऊपर चल रहा है। Polkadot, we are waiting for Polkadot two point o जो काफी मैसिव मूवमेंट यहाँ पे लेकर आएगा। The new mover in the cryptocurrency market is Shiba Inu. Last twenty four hours में it is up eight point one nine percent, last seven days में it is up eight point eight nine percent. Shiba ने इतनी अच्छी मूवमेंट अभी तक नहीं करी जब हम लोग बात करते हैं the overall cryptocurrency market की। Yes, we have been holding a bag of Shiba Inu. Currently year till date आप देखते हो one point five seven percent down है। बट यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एक और कॉम्पिटिशन जो है वो शिबा इनु का सामने आया, and yes many people have been asking to make a video on it. यहाँ पे हम लोग बात करते हैं बॉन्क की। बॉन्क के साथ हम लोग क्या कर रहे हैं वो भी आपको बताएंगे। बट अगर हम ओवरऑल मार्केट की बात करें, still there are many crypto जिनकी तरफ आप देख सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें नियर प्रोटोकॉल की, वन ऑफ the person जिसका कमेंट आया था, जो हमारे सब्सक्राइबर है, उन्होंने बोला था कि हम लोगों ने two dollars and ten cents का नियर परचेज करा था। नियर का प्राइस यहाँ पे जब टू डॉलर्स के नीचे वापस गया, he was worried कि क्या होगा। बट यहाँ पे अगेन से कोई भी crypto जब आप परचेज करते हो अपनी रिसर्च करें, because दस परसेंट का मूव सोचने में बहुत छोटा लगता है, बट जब आप एक्चुअली वो उसमें काफी ज्यादा पैसा डालते हो तो वो पैसे का अमाउंट जब कम हो रहा होता है तब आपको लगता है कि यार अब क्या होगा हमारे पैसों का। So yes, Near protocol still is on our portfolio and हम लोग इसको होल्ड करते हुए चल रहे हैं for the next season. Last seven days में आप twenty point six one percent Hedera जो हम लोग अभी भी एक्यूमुलेट करने की सोच रहे हैं because इसमें ज्यादा मूवमेंट नजर नहीं आई है। Hedera is a fantastic project जो मुझे लगता है पर्सनली मुझे अच्छा लगता है and yes we have been accumulating it. यहाँ पे हम लोग बात करें इम्यूटेबल एक्स, यहाँ पे हम लोगों ने we chain की और क्वांटिटी परचेज नहीं करी। We chain हम लोग होल्ड करते हुए चल रहे हैं जितना भी हमने परचेज करा है। ऑप्टिमिज्म अनदर प्रोजेक्ट जिसमें हम लोगों ने एंट्री ली थी at around one dollar and आपको बताया था इसके बारे में। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें वन ऑफ the project जिसमें हम लोगों ने हाल फिलहाल में एंट्री लेनी शुरू करी is injective. Injective को लेके काफी लोग बोलते हैं कि काफी पंप ऑलरेडी हो चुका है, जो कि इसकी चार्ट में शो भी होता है। अगर हम इंजेक्टिव की बात करें एंड यहाँ पे हम देखें लास्ट वन ईयर तो Injective has given a return of nine hundred ninety nine percent जो कि एक मैसिव रिटर्न है। नाइन एक्स ऑलरेडी ये crypto जो है वो दे चुका है। What more do you expect? अब ये लोग क्वेश्चन पूछते हैं। बात करें इंजेक्टिव के प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, that was somewhere around twenty four dollars if I am not wrong. यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इंजेक्टिव का previous all time high was somewhere around twenty four dollars के आसपास ही गया था मेरे ख्याल से। And yes we see a new all time high of Injective. काफ़ी चीज़ें हैं जो इंजेक्टिव में बिल्ड हो रही हैं एंड यस यहाँ पे एक लॉन्च का भी वेट करा जा रहा है। रेंडर के बारे में, ग्राफ के बारे में हम लोग ज़्यादा बात नहीं करेंगे because we have been covering the A I crypto separately.
यहाँ पे एक crypto ऐसा भी है जिसको हम एक्यूमुलेट करने की सोच रहे हैं। एल्गो की बात करें, yes the movement is there, point one eight का जैसे ही आ जाएगा हमारे पैसे यहाँ पे डबल हो जाएंगे। पॉइंट जीरो नाइन में हम लोगों ने एंट्री बनाई थी इन एल्गोरेंट। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें क्वांट की, अभी ज़्यादा मूवमेंट यहाँ पे शो नहीं हुई है। हंड्रेड डॉलर्स के थोड़ा सा नीचे हमारा यहाँ पे एवरेज बाइंग प्राइस है of Quant. Quant we are holding. Stacks हम लोग होल्ड तब तक कर रहे हैं जब तक यहाँ पे बिटकॉइन का ई टी एफ का अप्रूवल नहीं आता। जैसे यहाँ पे बिटकॉइन के ई टी एफ का अप्रूवल आएगा, एक पंप दिखाई देगा in the cryptocurrency market, that is probably the time हम लोग स्टैक्स से अपनी इन्वेस्टमेंट बाहर निकाल लेंगे एंड किसी और crypto में यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे जो जब तक यहाँ पे मूवमेंट नहीं करता है। यहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा सा नीचे आते हैं, there is one specific crypto जिसके बारे में हम बात करने की सोच रहे थे। फिलहाल बात करते हैं पहले सैंडबॉक्स की। सैंडबॉक्स को लेके काफी लोग वरिड हैं कि क्या होगा प्राइस सैंडबॉक्स का, क्या सैंडबॉक्स यहाँ से पंप करेगा कि ये मान लिया जाए कि it is a dead crypto. Well not only Sandbox, यहाँ पे काफी ऐसे क्रिप्टोज हैं जिन्होंने अभी तक कोई मूवमेंट शो नहीं करी। जहाँ पे हम हड़बड़ी में कोई डिसीजन लेते हैं, मोस्ट प्रॉब्ली then not वो हमारे फेवर में नहीं जाता है, चाहे हम किसी crypto को परचेज करने की सोचें या किसी crypto को सेल ऑफ करने की सोचें। ये चीज अपने दिमाग में आप सेट करके रखिए। हड़बड़ी में कोई भी crypto से एग्जिट नहीं करना, हड़बड़ी में कोई भी crypto में एंट्री नहीं लेनी है। ये चीज जब तक आप नहीं सोचोगे कहीं ना कहीं आप लोग मिस्टेक्स करते रहोगे। ऑर्डिनल की हम लोगों ने बात करी थी प्रीवियसली, अच्छे खासे रिटर्न ये अभी तक हमें दे चुका है, forty two dollar seventy four cents का ये चल रहा है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे one of the crypto, I am forgetting the name but yes वो हम आज से परचेज करना स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे फिलहाल बात करें Arweave, it is up ten point two seven percent. Beam जिसके बारे में हम लोगों ने बात करी थी, again a gaming crypto, gaming crypto हाल फिलहाल में काफी अच्छा परफॉर्म कर चुके हैं and yes it is expected next bull season तक गेमिंग क्रिप्टोज में काफी उछाल जो है वो देखने को मिलेगा। Forty one point four five percent यहाँ पे जंप देखने को मिला in the last seven days. यहाँ पे अगर हम लोग बात करें उस स्पेसिफिक crypto की जो हम यहाँ पे कवर करना चाह रहे थे, इस पिथ नेटवर्क। पिथ नेटवर्क के बारे में बात करें, श्योरली इसका नाम आप लोगों ने सुना होगा। श्योरली अगर हम लोग बात करें लास्ट वन मंथ की, यहाँ पे it is down thirty point five percent. जब से लॉन्च हुआ है तब से अगर आप कंपेयर करते हो it is down. But Pyth की आप और चीजें पढ़ें और चीजें डिटेल में पढ़ें, we will be covering a dedicated video regarding this. हम लोग यहाँ पे स्लोली एंड स्टेडीली इसको परचेज कर रहे हैं, कोई हड़बड़ी नहीं है अभी भी cryptocurrency मार्केट में, ये चीज आपने ध्यान रखनी है। काफी लोग क्या करते हैं, यार हम लोग ऑलरेडी लेट हो चुके हैं crypto market में एंटर करते हुए, सारा पैसा डाल देते हैं। What happens if Bitcoin E T F does not get approved in the first week of January? Market में एक डिप आएगा, ऑल्ट कॉइन्स भी यहाँ पे फॉल करेंगे। सिंपल सा फंडा है, आप लोगों ने सोच समझ के इन्वेस्ट करना है। जस्ट इन केस वहां पे अप्रूवल आ जाता है, यही crypto शायद आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा पैसा देके परचेज करें, बट इमेजिन अगर वहां पे वो डिले होता है, यही crypto आपको ten twenty percent discounted rate में तब भी मिल सकता है। तभी हम बोलते हैं डी सी ए करते हुए परचेज करें कोई भी crypto जो आपको अच्छा लगता है। फिलहाल पिथ के बारे में बात करें, यहाँ पे प्राइस पॉइंट के बारे में लास्ट सेवन डेज का अगर हम देखें, it is up thirteen point three two percent.
My target for Pyth is quite high and ये मेरा एक रैंडम प्राइस टारगेट है जो मैं लेके चल रहा हूँ। I will not be disclosing it. आप लोगों के पास अगर पिथ है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं what price level do you see this crypto to be in the next bull season. यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये भी है कि आप ऐसे कुछ क्रिप्टोज देखें जो बाइनेंस लॉन्च पैड में लॉन्च हुए। बाइनेंस लॉन्च पैड में जो लॉन्च हुए क्रिप्टोज, उन्होंने श्योरली थोड़ी बहुत मूवमेंट करी है अभी तक, बट एक मेजर मूवमेंट, एक मेजर रैली उन क्रिप्टोज में अभी तक नजर नहीं आई है। Surely we are entering a bull season, जहां पे हम twenty twenty four and twenty five को देखते हैं to be the bullish year, वहां पे अभी भी क्रिप्टोज आपको एक डिस्काउंटेड रेट में मिल रहे हैं। श्योरली बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे जंप हुआ है। श्योरली यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इथीरियम अब मूवमेंट करना स्टार्ट कर रहा है, जो हम उससे काफी टाइम से एक्सपेक्ट कर रहे थे। श्योरली यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एडीए की, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें डॉज कॉइन की, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें Polygon, Polkadot, Shiba Inu, the top cryptos have not moved. ज्यादा मूवमेंट यहाँ पे शो नहीं हुई है। चाहे आप एटम की बात करो, चाहे यहाँ पे आप बात करो हेड्रा की, चाहे आप बात करो यहाँ पे नियर प्रोटोकॉल की, चाहे आप यहाँ पे बात करो we chain की, most of the top cryptos have not moved. हड़बड़ी में कोई भी crypto कभी भी आप लोगों ने इन्वेस्ट नहीं करना है। सोच समझ के अपनी पूरी तसल्ली करके, if you are looking to invest in any of the cryptos के बारे में आपको पूरी डिटेल पढ़नी है, क्या उसका रोड मैप कहता है, क्या आप लोगों के टारगेट है, वो चीज़ आपके माइंड में क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, only then you should invest. यहाँ पे आंख बंद करके कोई भी crypto आप परचेज कर लोगे, मोस्ट प्रॉब्ली are not, पांच में से कोई एक crypto यस बढ़ भी जाएगा, but what about the rest four crypto, क्या वहाँ पे लॉसेज लेने के लिए तैयार है? जहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं बुलिश टू ईयर्स, वहाँ पे हम लोगों को इसको मैक्सिमाइज करना है। Maximise by investing in Bitcoin, Ethereum obviously, जहाँ पे हम top altcoins की बात करते हैं, उसी के साथ साथ थोड़ा बहुत रिस्क आप ले सकते हो in the low cap cryptos. Low cap cryptos की बात करें, आर डब्ल्यू ए आता है। low cap cryptos की बात करें, यहाँ पे गेमिंग प्रोजेक्ट्स काफ़ी हैं जो low cap cryptos में आज के टाइम में चल रहे हैं। They might not stay there forever, and ये चीज़ जो है आपको समझनी है, अंडरस्टैंड करनी है एंड अकॉर्डिंगली प्लान करना है अपना बुल सीजन। अगर आप लोग अभी से प्लानिंग नहीं करोगे, जो हमें काफ़ी टाइम मिला इन ट्वेंटी ट्वेंटी टू, वहाँ पे प्लानिंग नहीं करी, अभी प्लानिंग नहीं करोगे तो I am sure आप लोग बस crypto market देखते ही रह जाओगे एंड मार्केट में लोग प्रॉफिट बना के बाहर निकलेंगे। You will be entering into the cryptocurrency market, but again आप लोग लॉस आकर करोगे इन दी मार्केट, क्योंकि आपका लॉस is equal to किसी और का प्रॉफिट। ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा in the cryptocurrency market. With that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.